Hii friends, कैसे हो आप सब? क्रिसमस आ रहा है तो क्यों ना कुछ बना लिया जाए क्रिसमस के लिए। तो मैं यहाँ बना रही हूँ Christmas tree cake से। तो फर्स्ट मैंने यहाँ पे ओवन को प्री हीट होने के लिए रख दिया है टेन मिनट्स के लिए वन एट्टी डिग्री सेल्सियस में लोअर रोड को ऑन करके। तो मैं यहाँ चॉकलेट बेस बना रही हूँ। तो मैंने यहाँ पे पहले मैदा लिया है एक कप। उस मैदे में से मैंने टू टेबल स्पून मैदा निकाल लिया है। अगर आपको ज़्यादा चॉकलेटी पसंद है तो आप थ्री टेबल स्पून निकाल लीजिए मैदा। और जितना हमने मैदा निकाला है उतना हम उसमें कोको पाउडर मिला लेंगे। तो मैंने टू टेबल स्पून निकाला है मैदा तो टू टेबल स्पून कोको पाउडर मिला रही हूँ। अगर आप थ्री टेबल स्पून निकाल रहे हो तो थ्री टेबल स्पून कोको पाउडर मिलाइएगा। मेज़रमेंट का ध्यान रखिएगा। मैंने यहाँ पे मैदा निकाल करके कोको पाउडर डाला है, इसलिए मैंने चीनी एक कप ही लिया है। अगर आप बिना मैदा निकाले कोको पाउडर डालोगे तो आपको चीनी बढ़ा लेना होगा। तो मैंने आधा कप यहाँ पे दूध पाउडर भी मिला लिया है और एक कप पिसा हुआ चीनी मिलाया है। तो आप मेज़रमेंट का अच्छा से ध्यान रखिएगा, आपका बेस परफेक्ट बनेगा। तो एक बार ये ड्राई इंग्रेडिएंट को सारा मिक्स कर लेना है। तो ये मिक्स हो गया है। तो अब चलिए इसका बैटर बना लेते हैं। तो दूध से इसका बैटर बना लेंगे। तो मैंने यहाँ पे एक कप दूध लिया है। थोड़ा थोड़ा करके इसमें मिक्स करेंगे अपने ज़रूरत के अनुसार। तो आज मैं यहाँ स्पिचुला से इसको मिक्स कर रही हूँ। तो मैं कट एंड फॉल्ड मेथड का यूज़ करूँगी। तो कट एंड फॉल्ड मेथड का ही यूज़ करना होता है। आप स्पून या स्पिचुला से बना रहे हो तो, और एक ही डायरेक्शन में इसको मिक्स करना होता है। तो आपको एक तरफ से राउंड लेकर के जाना है एंड मिडल में आपको इसको अंदर की तरफ कट करके लेके आना है। तो इसको बोलते हैं कट एंड फॉल्ड मेथड। तो थोड़ा थोड़ा करके दूध डाल रही हूँ ताकि अंदाज़ा लग जाए कितना दूध लगेगा, और ज़्यादा दूध डालेंगे तो बैटर बहुत लिक्विड ही हो जाएगा तो बेस अच्छा नहीं बनेगा। देखिए इसी तरह से आपको बैटर प्रिपेयर कर लेना है। तो बैटर हमारा रेडी है। तो मेरा यहाँ पे दूध बच गया है। तो मैंने यहाँ पे वन कप दूध लिया था, जिसमें से मेरा वन फोर्थ कप दूध बच गया है। यही मेज़रमेंट रहता है आपका, एक कप मैदा, एक कप चीनी और आधा कप दूध पाउडर आप डाल रहे हो तो आपको थ्री फोर्थ कप दूध लगेगा। फिर यहाँ पे मैंने ऑयल डाला है थ्री टेबल स्पून। इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। डायरेक्शन एक ही रखिएगा और इसी तरह से कट एंड फॉल मेथड का यूज़ करते हुए इसको मिक्स कर लेना है। बैटर रेडी है। तो अब मैं इसको हाफ हाफ डिवाइड कर रही हूँ, क्योंकि मैं कप केक बनाऊँगी तो मेरे पास एक ही मोल्ड है, तो मैं दो बार में इसको बेक करूँगी। तो हाफ मैंने यहाँ निकाल लिया है, हाफ उस बोल में ही छोड़ दिया है। तो अब मैं यहाँ पे बेकिंग पाउडर डाल रही हूँ। अगर मैं पूरा में बेकिंग पाउडर डालती तो मैं एक चम्मच वन टीस्पून बेकिंग पाउडर डालती, लेकिन मैंने अभी हाफ में डाला है तो मैंने हाफ टी स्पून बेकिंग पाउडर का यूज़ किया है। इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो ये मिक्स हो गया है। अब मैं एक बाउल लूँगी, उसमें मैं वन फोर्थ टी स्पून बेकिंग सोडा लूँगी। अगर मैं पूरा में डालती तो मैं हाफ़ टी स्पून डालती, लेकिन अभी बैटर हाफ है तो वन फोर्थ टी स्पून डाल रही हूँ और हाफ़ टी स्पून लेमन जूस डालूँगी। आज मैं विनेगर नहीं डाल रही, लेमन जूस डाल रही हूँ।
तो उसको मेज़र करके आपको ले लेना है हाफ़ टी स्पून और जितना आपने लेमन जूस डाला है उतना ही आपको इसमें पानी मिलाना है। तो हाफ़ टी स्पून पानी भी मिला लेंगे। हमें कोई भी खट्टा चीज़ जो हम लेते हैं उसको थोड़ा डाइल्यूट करके ही डालना होता है, तो इसलिए पानी का यूज़ करते हैं। आप चाहे तो विनेगर का भी यूज़ कर सकते हो लेमन जूस की जगह। तो इस मिक्सचर को बैटर में मिक्स कर लिया है अच्छी तरह से। अब मैंने यहाँ पे कपकेक मोल्ड ले लिया है। तो मोल्ड के ऊपर मैं यहाँ पे कप केक बनाने का पेपर आता है, तो ये बटर पेपर ही होता है, बस इसका शेप कप केक के जैसा होता है, तो बहुत ईजिली इसमें बन जाता है। तो सब में मैंने डाल लिया है और थोड़ा थोड़ा मैं बैटर को फिल कर दूँगी। बहुत ऊपर तक फिल नहीं करूँगी क्योंकि राइस भी होके आएगा तो ऊपर ज़्यादा ये फूल जाएगा, इसलिए लगभग डेढ़ से दो चम्मच इतना ही डाल रही हूँ, बहुत ज़्यादा नहीं डाल रही हूँ। तो इसको बेकिंग में रखने से पहले इसको एक बार टैप टैप कर लेना है ताकि जो भी बबल्स है वो सेट हो जाए। और मैंने माइक्रोवेव को पहले से प्री हीट करके रखा था, तो इसको मैं ट्वेंटी मिनट्स के लिए और बेक कर रही हूँ। तो ये ट्वेंटी मिनट्स में आराम से रेडी हो जाते हैं। एक बार आप चेक कर लीजिए टूथपिक डाल के, अगर टूथपिक आपका क्लीन आ रहा है तो केक्स रेडी है, अगर नहीं क्लीन आ रहा है तो कुछ देर आप फाइव मिनट्स और इसको बेक कर लीजिए, ये रेडी हो जाएंगे। तो सभी अच्छे से बेक हो गए हैं। तो इसको चलिए पहले मोल्ड से निकाल लेते हैं। तो बहुत ही ईजिली निकल जाता है बटर पेपर के कारण। और अगर आपके पास ये कपकेक पेपर्स नहीं है तो आप सिंपली मोल्ड को ले लीजिए, उसको ऑयल से अच्छे से ग्रीस कर लीजिए। उसके बाद इसके ऊपर ड्राई मैदा डाल लीजिए और मैदे से इसको अच्छे से कोट कर लीजिए हर तरफ से, ताकि हमारा केक बेक होने के बाद आराम से निकल जाए, बिल्कुल भी ना चिपके। तो हर तरफ अच्छे से कोट करने के बाद उसको आप उल्टा करके एक बार टेप कर लीजिए ताकि जो भी एक्सेस मैदा इसमें लगा हुआ है वो निकल जाएगा। तो मोल्ड रेडी है। तो हमारा जो हमने हाफ बैटर रखा था उसमें भी baking powder baking soda same measurement से डाल लेना है, सेम तरीके से। उसके बाद उसको मिक्स कर लेना है। चलिए इसको मोल्ड में डाल लेते हैं। तो बैटर बहुत ज़्यादा भर करके नहीं डालना है, डेढ़ से दो चम्मच ही डालना है, क्योंकि राइस होने के बाद ये ऊपर चिपक जाएगा तो फिर दिक्कत होगा निकलने में, तो इसलिए थोड़ा कम ही डालिए। तो अब इसको सबको फिल कर लेते हैं और इसको भी सेम प्रोसेस से बेक कर लेना है ट्वेंटी मिनट्स के लिए। तो ट्वेंटी मिनट्स में ये आराम से बेक हो जाते हैं। तो हमारा cupcakes बन के रेडी है। मैंने सबको डिमोल्ड कर लिया है। तो चलिए डेकोरेशन कर लेते हैं। तो उससे पहले हमें केक बोर्ड लगेगा। तो मेरे पास इतना बड़ा बोर्ड नहीं है तो मैं जुगाड़ से बोर्ड बना रही हूँ। तो मैंने यहाँ पे कोई भी कार्टून ले लिया है, उसको थोड़ा बड़ा पीस में कट कर लिया है जितना मुझे ज़रूरत है उसके अनुसार। उसके बाद एक सिल्वर पेपर ऐसा पैकिंग पेपर जैसा आता है, ये कागज़ का ये पूरा, वो उसके ऊपर लगा रही हूँ। तो अभी थोड़ा बोर्ड बड़ा है तो मैं मेज़रमेंट से इसको कट कर लेती हूँ ताकि हम मैं ये पेपर आराम से इसके ऊपर लगा सकूँ। तो जितना बड़ा मुझे लग रहा है मैं उतना कट कर लेती हूँ।
अब चलिए इसको कवर कर लेते हैं पेपर से। तो सिंपली आप इसको फोल्ड करके सेलो टेप के हेल्प से स्टिक कर लीजिए। आप चाहे तो ग्लू का भी यूज़ कर सकते हो। तो इसी तरह से हर तरफ इसको चिपका लेना है। तो देखिए हमारा जुगाड़ से केक बोर्ड रेडी है। तो अब चलिए डेकोरेशन की तरफ चलते हैं। तो मैंने यहाँ पे व्हिप क्रीम को पहले से व्हिप करके रखा है। मैं यहाँ ट्री बना रही हूँ तो मुझे ग्रीन कलर लगेगा, तो मैंने यहाँ पे ग्रीन कलर डाल लिया है और मुझे जितना डार्क चाहिए उतना कलर डाल के मैंने कलर एडजस्ट कर लिया है। तो ग्रीन कलर बन गया है। अब cupcakes को बोर्ड में पहले हम एडजस्ट कर लेते हैं। तो उससे पहले जो भी कपकेक में पेपर्स लगा हुआ है उसको रिमूव कर लेते हैं। तो मैंने सबसे रिमूव कर लिया है। तो मैं पेड़ को वी शेप में बना रही हूँ, तो मैंने फोर रखा है, नीचे डंडा के लिए मैंने दो रखा है और ऊपर मैंने वी शेप में फोर थ्री टू वन इसी तरह से रो में एडजस्ट कर लिया है। तो आराम से ही पेड़ का शेप ले लेगा। तो देखिए केक हमारा सेट हो गया है। तो अब मैं डंडे के लिए ब्राउन कलर बना रही हूँ। तो मेरे पास ब्राउन कलर नहीं है तो मैं कोको पाउडर से बना रही हूँ। मैंने थोड़ा सा व्हिप क्रीम लिया है, उसमें कोको पाउडर डाला है। और उसके बाद अगर आपको ज़्यादा डार्क कलर चाहिए तो ज़्यादा कोको पाउडर डाल लीजिए। और थोड़ा सा इसमें शाइन लाने के लिए मैं चॉकलेट सिरप का यूज़ कर रही हूँ, हर्शी का, वो इसमें डाल लेना है और सबको अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो एक ब्राउन कलर बन के रेडी है हमारा। अगर आपके पास ब्राउन कलर है तो आप डायरेक्ट कलर का यूज़ कर सकते हो और नहीं है तो इस तरह से बना सकते हो। तो जो नीचे इसका डंडा की तरफ है उसमें मैं ब्राउन कर रही हूँ। तो एक अच्छा सा लेयर इसमें स्प्रेड कर लेना है। बाद में मैं फिनिशिंग के लिए इसमें नोज़ल से डिज़ाइन बना दूँगी। फर्स्ट मैं एक बार बस कवर करने के लिए लगा रही हूँ। तो मैंने ब्राउन कलर हर तरफ अच्छे से कवर कर लिया है। अब जो मैंने ग्रीन कलर बना के रखा था वो मैं ऊपर की तरफ अच्छे से स्प्रेड कर रही हूँ। एकदम फिनिशिंग का ज़रूरत नहीं है, आप बस एक लेयर स्प्रेड कर लीजिए, क्योंकि उसके बाद मैं इसके ऊपर स्टार से डिज़ाइन बनाऊंगी तो ये नीचे का दिखेगा नहीं। मैं बस एक बार इसलिए कोट की हूँ ग्रीन कलर से ताकि मैं जो स्टार बनाऊंगी अगर कहीं छूट भी जाए थोड़ा तो नीचे केक ना दिखे, नीचे ग्रीन कलर ही दिखे, इसलिए मैंने एक लेयर स्प्रेड कर दिया है क्रीम से। आप चाहें तो डायरेक्ट स्टार्स भी बना सकते हो, ये लेयर ग्रीन कलर का स्प्रेड करने का ज़रूरत नहीं है। तो मैंने स्टार नोज़ल लिया था बड़ा वाला और उसी से सारा केक को कवर कर लिया है। नीचे वाला पार्ट है, मैंने कोन में नोज़ल डाला है स्ट्रेट वाला, और उसमें मैंने क्रीम को फिल कर लिया है और सिंपल एक लंबा लंबा लाइन बना रही हूँ ताकि नीचे यहाँ पे फिनिशिंग आ जाए। तो केक ऑलमोस्ट रेडी है। अब बात इसको डेकोरेशन कर लेते हैं। तो christmas tree एकदम डेकोरेटिव होता है, तो इसमें आप स्टार्स बॉल्स अपने हिसाब से लगा सकते हो। तो मैं पहले यहाँ पे लाइन बना रही हूँ, मतलब एक लाइटिंग काइंड ऑफ थिंग बना रही हूँ ताकि लगे कि हाँ मैंने लाइटिंग लगाया है। इसके ऊपर मैं कलरफुल बॉल्स रख दूँगी। तो मैंने जो नीचे ब्राउन कलर लगाया था वही मैंने कोन में भर लिया है और उससे मैंने ऐसे जिगजैग पैटर्न में लाइन ड्रॉ कर लिया है।
अब मैंने यहाँ पे स्टार नोज़ल लिया है छोटा वाला, उसके अंदर मैंने पिंक कलर भरा है और कहीं कहीं मैं छोटे छोटे स्टार्स बना लूँगी। तो अगर आपको अलग कलर चाहिए तो कलरफुल चाहिए तो आप अलग अलग कलर से भी बना सकते हो। उसके बाद मैंने यहाँ पे एडिबल कलर बॉल्स लिया है, ये आराम से रेडीमेड मिल जाते हैं बाज़ार में। तो ये कलरफुल है तो अच्छा लुक देगा हमारे ट्री को। मैंने यहाँ पे ग्रीन, पर्पल, ब्लू अलग अलग कलर लिया है और सबको लाइन के ऊपर कहीं कहीं छोड़ के डेकोरेट कर लिया है। अब मैं स्नोमैन बना रही हूँ तो उसके लिए मैंने यहाँ पे वाइट कंपाउंड चॉकलेट लिया है, उसको डबल बॉइलिंग मेथड से बॉईल कर लेना है। तो ये अच्छे से मेल्ट हो गया है। अब मैं लूँगी यहाँ पे डेसिकेटेड कोकोनट, जो नारियल का बुरादा आता है वो, उसमें मैं ये वाइट कंपाउंड चॉकलेट को थोड़ा थोड़ा करके मिला लूँगी ताकि एक डो जैसा बन जाए। बहुत ज़्यादा मत मिलाइएगा, मतलब बहुत गिल्ला हो जाएगा। तो मैंने थोड़ा सा डाला है, इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है तो ये एक डो जैसा प्रिपेयर हो जाएगा। उसके बाद इससे हम बॉल बनाएंगे। तो मैं यहाँ पे इससे थ्री बॉल्स बना रही हूँ और मैं इसी से एक स्टार भी बनाऊँगी। तो मैं इससे इसको स्प्रेड करके सिंपली कुकी कटर से कट कर लूँगी तो एक स्टार बन जाएगा। और बॉल बनाने के लिए सिंपल हाथ में लेके इसको राउंड बना लेना है। लास्ट में मैं इसको डेसिकेटेड कोकोनट से कोट कर रही हूँ ताकि अच्छे से ये सेट रहे और इसको थोड़ा देर मैं फ्रिज में रख दूँगी ताकि चॉकलेट सेट हो जाए तो बॉल्स हमारे स्नोमैन आराम से बन जाए। तो बॉल्स रेडी है, इसको मैंने स्टिक के हेल्प से आपस में स्टिक कर लिया है। तो मैंने यहाँ पे तीनों को स्टिक में डाल करके स्टिक कर लिया है। उसके बाद यहाँ मैंने स्नोमैन के लिए आइज़ बनाया है, तो जो मैंने ब्राउन कलर यूज़ किया था वही उसी से मैं यहाँ पे आइज़ बना रही हूँ। और यहाँ पे मैं मफलर बना रही हूँ और इसी पिंक कलर से मैंने इसका मुँह भी बना दिया है। तो स्नोमैन हमारा रेडी है। तो इसको बोर्ड में स्टिक कर लेते हैं। तो चॉकलेट के हेल्प से इसको स्टिक कर देंगे ताकि ये सेट रहे। तो नीचे मैंने थोड़ा सा चॉकलेट लगाया है और उसको बोर्ड के ऊपर रख दिया है। तो आपको थोड़ी देर तक इसको ऐसे ही होल्ड करके रखना होगा जब तक ये अच्छे से चिपक ना जाए। और यहाँ मैंने स्टार बनाया था उसको भी स्टिक में डाल लिया है और उसको मैं ऊपर से गोल्डन एडिबल डस्ट कलर जो आता है उससे कलर दे दूँगी। आप चाहें तो कोई भी कलर यूज़ कर सकते हो, रेड, ब्लू, ग्रीन, जो आपको पसंद हो। ग्रीन मत कीजिएगा वरना दिखाई नहीं देगा उतना अच्छे से। गोल्डन रेड या ब्लू अच्छा लगता है। मैंने गोल्डन लिया है, उसको अच्छे से कवर कर लिया है डस्ट कलर से। अब उसको मैं उप-, सबसे ऊपर की तरफ लगा रही हूँ। और स्नोमैन का मैंने हाथ ही बनाना भूल गया था, तो फिर मैंने लौंग लिया है और दोनों तरफ एक एक लगा दिया है। और जो नीचे मैंने थ्री बॉल्स लगाया था तो मैंने एक रिमूव कर दिया है, वो तीन अच्छा नहीं लग रहा था देखने में। तो केक हमारा बन के रेडी है। कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। Please like, share and subscribe.